हेलो एवरीवन, आप लोग की अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज बहुत ही आसान रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको बनाने के लिए ना ही खोआ ना ही पनीर, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बस एक दो सामान से आप बहुत बढ़िया आसानी तरीके से बना के तैयार करें। आज मैं लौकी का हलवा की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसके लिए एक छोटे साइज़ का लौकी लिया है। पतली लौकी है, ज़्यादा मोटे बीज वाले लौकी आप ना चूज़ करें और बहुत ही टेस्टी है, बहुत जल्दी बन के तैयार होगी। इसी तरह सारे लौकी का छिलका मैंने हटा लिया है और उसको अच्छे से छील के धो के पहले से ऐसे बड़े बड़े काट आप किसी भी आकार में काट सकते हैं। और ये फलाहारी लौकी है, आप एकादशी व्रत में चाहे किसी भी व्रत में बना के खा सकते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और पेट भी भर जाता है, भगवान का भोग भी लगा सकते हैं, आप ऐसे भी बना के खा सकते हैं। और इसके लिए मैंने एक कुकर लिया, उसमें थोड़ा ज़्यादा ही घी डाला है, मतलब तीन चार बड़े चम्मच घी डाल के और लौकी को अच्छे से भून लेंगे। घीसने में बहुत दिक्कत हो रही थी, इसलिए मैंने घीसा नहीं, डायरेक्ट ऐसे ही बना दी हूँ। और उसके बाद इसमें थोड़ा सा मलाई और दूध, ज़्यादा दूध नहीं, बस आधा कटोरी से भी कम ही दूध है। मलाई एक दिन की, मतलब एक दो लीटर दूध की मलाई है, उसको सारे को डाल के और थोड़ा सा भून के और बस कुकर में पाँच छः सीटी बिल्कुल इस धीमे आंच पे हम ले लेंगे। और इसमें इसमें सीटी लेने भर की देर है। और उसके बाद पाँच सीटी जब हमारी लग जाएगी, कुकर बिल्कुल ठंडी हो जाएगी, फिर कुकर हम खोलेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बन के तैयार होता है। आप किसी भी त्यौहार पे बना सकते हो या भगवान के भोग में भी बना के तैयार कर सकते हैं। अभी एकादशी व्रत है, उसमें भी आप बना के खा सकते हैं, क्योंकि लौकी भी बहुत बढ़िया होती है और इसमें कुछ ऐसा डाले नहीं है जिस जो व्रत में हम ना खा सकें। और ऐसे कच्ची की मदद से हम पूरे लौकी को अच्छे से मैश कर लिए हैं। जैसे जैसे पानी सूखेगा ना, वैसे वैसे हमारी लौकी मतलब गाढ़ी होती जाएगी और फिर मैश भी होता जाएगा। इसमें घिसने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत घिसने में दिक्कत होती है। उसके बाद मैं थोड़ा सा दो तीन बड़े चम्मच milk powder डाली हूँ। अगर आप milk powder नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप पूरे कर सकते हैं। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट पीस के डाल दें। आधा कटोरी चीनी डाली, बट आधा कटोरी से कम ही डालें, आप मीठा जितना पसंद करते हो उतना डाल सकते हैं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। ऐसे धीरे धीरे हलवा को पकने देंगे जब तक हमारे हलवा से घी अलग ना हो जाए, बिल्कुल मतलब सूखा ना बन जाए, तब तक हम करेंगे। ये बहुत टेस्टी हलवा बन के तैयार होता है। आप किसी भी मतलब त्यौहार पे बना सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है इसको बनाने में। जब मैं मन करे तब आप बना के खा सकते हैं। भोग प्रसाद के लिए तो ये बहुत भी बढ़िया होती है।
और एक लौकी में काफ़ी सारे हलवा देखिए बन के तैयार हो गया। बहुत टेस्टी, ठंडे होने के बाद ये और सुंदर और कलरफुल लगेगा। ऐसे लाइट के प्रॉब्लम से थोड़ा सा ऐसे दिख रहा है, लेकिन देखिए कितनी अच्छी हमारी हलवा बन के तैयार होगी। अब ज़रूर बना के फ्रेंड तैयार तैयार करें और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये हलवा मात्र आपको बनाने में 10 से 15 मिनट लगेंगे, बाकी कुछ समय नहीं लगेगा आपको बनाने में। और बहुत ही स्वादिष्ट हलवा आप बना के तैयार करेंगे। Thank you guys.